Hello friends, welcome back to my channel handmade creative corner. आज मैं आपके लिए बहुत ही खूबसूरत फ्लावर लेकर के आई हूँ। इसे मैंने दो कलर से बनाया है, आप किसी भी दो कलर में इस इस फ्लावर को बना सकती हैं। बहुत ही सुंदर ये फ्लावर है, आप इसे अपने किसी भी प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकती हैं। Frock, cardigan, cap, shoes, stole, किसी को भी डेकोरेट करने के लिए आप इस फ्लावर का यूज कर सकती हैं। बहुत ही खूबसूरत इसका लुक है। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में जो घंटी बनी है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो की notification आपको तुरंत मिल सके। और प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की वीडियो ये कैसी लगी। तो देखिए बहुत ही खूबसूरत ये फ्लावर है। तो बनाना स्टार्ट करते हैं इसको। इस फ्लावर को मैंने पाँच नंबर के क्रोशिया से बनाया है। तो सबसे पहले हम सर्कल बनाएंगे, उसके लिए हम यहाँ पे चार चेन बना लेंगे। हमने गांठ लगा ली। अब यहाँ पे हम चार चेन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार। उसके बाद पहली चेन में जो स्टार्टिंग की चेन है उसमें डाल करके हम इसको क्लोज करेंगे स्लिप स्टिच से। एक ही बार में दोनों फंदों को निकाल लेंगे। हमारा छोटा सर्कल बनके तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हम तीन चेन बनाएंगे। अब इस सर्कल में हमें ग्यारह डबल क्रोशिया निकालनी है। इस चेन को मिला करके टोटल बारह हो जाएंगी। डबल क्रोशिया निकालने के लिए हम क्रोशिया पे हमने लूप लिया है, फिर सर्कल के अंदर डाल के बाहर आए हैं। अब क्रोशिया पे हमारे तीन फंदे हो गए हैं। तो पहले हम दो फंदों को एक बार में निकालेंगे, फिर दो फंदे हो जाएंगे, फिर उनको एक बार में निकालेंगे। हमारी डबल क्रोशिया होती है, लूप लेना है, सर्कल के अंदर डालना है, फिर बाहर आएंगे, तीन फंदों में से दो फंदों को निकालेंगे, फिर दो फंदे फिर नेक्स्ट उसमें निकालेंगे। इसी तरह से हमें सर्कल में डबल क्रोशिया बनानी है। तो टोटल हम यहाँ पे ग्यारह डबल क्रोशिया बनाएंगे और जो स्टार्टिंग में तीन चेन मिलाई बनाई है उसको काउंट करेंगे तो टोटल बारह डबल क्रोशिया हो जाएगी सर्कल में। बहुत ही आसान है इसे बनाना और मिनटों में ये फ्लावर बनके तैयार हो जाती है। जब हमने स्टार्टिंग में तीन चेन बनाई थी उसको मिला के यहाँ पे टोटल बारह डबल क्रोशिया हो गई है। अब यहाँ पे लास्ट में जब आएंगे तो जो हमने स्टार्टिंग में तीन चेन बनाई है उसकी फर्स्ट चेन में डाल करके और इसको स्लिप स्टिच से हम क्लोज करेंगे। अब यहाँ पे हम ऊन को कट करके गांठ लगा लेंगे और फिर जो हमारी ये फर्स्ट चेन है जहाँ पे हमने कट किया है उसी चेन में हम डाल करके जोड़ेंगे दूसरा कलर। जो हमारी बची हुई ऊन है उसको इस तरह से पीछे हम क्रोशिया से फंसा फंसा के थोड़ी दूरी तक हम निकाल लेंगे।
तो हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हम दूसरा कलर अब जोड़ेंगे। तो जो हमारी फर्स्ट चेन दिख रही है, जहाँ पे हमने ऊन कट किया है उसी उसी जगह पे हम जोड़े जोड़ लेंगे इसको। उनको खींच के हम टाइट कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें ट्रिपल क्रोशिया बनानी है। तो ट्रिपल क्रोशिया बनाने के लिए हम यहाँ पे पांच चेन बनाएंगे। डबल क्रोशिया में हम एक लूप लेते हैं क्रोशिया पे। जब हम ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे तो दो लूप लेते हैं क्रोशिया पे। इस तरह से दो बार लेंगे लूप को और फिर हम जो दो बार लूप लेने के बाद जब हम फंदों को निकालते हैं लास्ट में, तो हमें तीन बार दो दो फंदे निकालने होते हैं, तो वही ट्रिपल क्रोशिया कहलाती है। लेकिन इस समय जो हम यहाँ पे करेंगे तो हाफ ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, यानी केवल दो ही बार हम दो दो फंदे निकालेंगे। तीसरी बार वाले फंदे को हम रोक लेंगे, उसको नहीं हम पूरा बुनेंगे। देखिए एक बार दो फंदे निकाले, ये दो फंदे दूसरी बार भी निकाले, उसके बाद जो फंदे ऊपर एक फंदा है उसको हम रोक लेंगे। फिर यहाँ पे दो बार लूप लेंगे और हमें उसी चेन में, सेम चेन में ही डाल करके टोटल सात बार हमें ट्रिपल हाफ ट्रिपल क्रोशिया बुननी है, यानी केवल दो बार दो दो फंदे निकालेंगे और फिर जो हमारा फंदा है उसको हम रोक लेंगे क्रोशिया पे। तो इसी तरह से हम हर चेन में स्टार्टिंग में हमें पाँच पहले चेन बनानी है, उसके बाद हमें सात हाफ ट्रिपल क्रोशिया बनानी है। दो दो फंदे में निकालने हैं दो बार में, तो रोक लेंगे लास्ट वाले फंदे को। टोटल हम यहाँ पे सात बार हाफ ट्रिपल क्रोशिया बुनेंगे। बहुत ही खूबसूरत है 3D Flower बनके तैयार होती है।
मैं सात बार बुन लिया है। अब हमारे क्रोशिया पे टोटल आठ फंदे होंगे, आठ, टोटल आठ फंदे हमारे क्रोशिया पे होंगे। एक पहले से था और फिर साथ हमने जो ट्रिपल क्रोशिया बनी उसका एक एक फंदा है। अब हम फर्स्ट वाली चेन एक निकालेंगे, उसके बाद फिर हमें बाकी में हमें दो दो निकालना है इस तरह से। पहली बार केवल हम एक ही फंदे में से निकालेंगे, उसके बाद हमें दो दो फंदे में से निकाल लेना है क्रोशिया को। ये सब दो फंदे लिए, क्रोशिया को निकाल लिया, फिर लूप लिया, फिर दो फंदे निकाला।
तो इस तरह से देखिए नीचे भी हमारे यहाँ पे आठ लाइन दिखेगी। ये ट्रिपल क्रोशिया वाली हमारी आठ लाइन दिखेगी, एक चेन वाली होगी और बाकी सात ट्रिपल क्रोशिया वाली। अब जो हमारी ये फर्स्ट वाली दिख रही है ये, ये चेन, इसको हम स्किप कर देंगे, दूसरी वाले में उसमें डाल करके गैप में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया हम बिना लूप लिए हम डालेंगे गैप के अंदर, लूप लेके बाहर आएंगे, दोनों फंदों को एक बार निकाल लेंगे इसी तरह से। ये तीन बार हमने सिंगल क्रोशिया बना ली। अब यहाँ पे हम फिर दो चेन बनाएंगे, फिर उसी सेम गैप में ही डाल करके इसको हम क्लोज करेंगे सिंगल क्रोशिया से। तो यहाँ पे इस तरह से पिकाट जैसा बन जाएगा। फिर बाकी के हमारे जो चार बचेगी आगे गैप, उसमें हम एक एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे।
देखिए इस तरह से इसका लुक आएगा। अब हम यहाँ लास्ट में पांच चेन हम यहाँ पे फिर बनाएंगे। जैसे हमने स्टार्टिंग पांच चेन बनाई थी, वैसे यहाँ पे लास्ट में हम फिर पांच चेन बनाएंगे और उसी सेम उसमें चेन में ही डाल करके हम जिसमें हम बना रहे थे अभी उसी में डाल करके इसको सिंगल क्रोशिया से हम जोड़ देंगे। यहाँ पे या सिंगल क्रोशिया जोड़िए या फिर स्लिप स्टिच से हम इसको इस तरह से जोड़ लेंगे, एक ही बार में निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से बन के आएगा ये पंखुड़ी की तरह। अब हम एक चेन स्किप करेंगे और नेक्स्ट चेन में स्लिप स्टिच से आ जाएंगे। चेन बनाकर हम नेक्स्ट दूसरी चेन में आ जाएंगे। जो इसके जस्ट आगे चेन है उसमें हमें बुनाई नहीं करनी है, उसके दूसरी चेन में हम डाल करके एक चेन स्किप, स्किप करके दूसरी चेन में आएंगे स्लिप स्टिच से और फिर वहाँ पे हम आ, फिर पांच चेन बनाएंगे। देखिए दूसरी चेन में हमने डाला क्रोशिया को और इस तरह से हम चेन बना के इसमें आ गए। अब फिर यहाँ पे हम पांच चेन बनाएंगे और फिर वही प्रोसेस हमें रिपीट करना है। पांच चेन बनाने के बाद फिर सेम इसी गैप में ही हम
सात हाफ ट्रिपल क्रोशिया निकालेंगे। सात हाफ ट्रिपल क्रोशिया निकालने के बाद
फिर हम सभी फंदों को निकालेंगे। पहली बार में हमें एक फंदा निकालना है, उसके बाद हमें दो दो फंदे करके निकालने हैं। फिर हम पहले वाले जो हमारी पहली चेन है उसको हम स्किप करेंगे और तीन चेन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और तीसरी चेन में ही हम फिर दो पिकाट बना के उसी में हम उसको सिंगल क्रोशिया से जोड़ेंगे। एक पिकाट बनाएंगे दो चेन की और फिर उसको उसी में हम जोड़ देंगे और फिर बाकी की चेन में हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और फिर पांच चेन बना के हम सेम उसी गैप में उसको स्लिप स्टिच से हम जोड़ लेंगे। इस चेन में भी हम यहाँ पर पांच चेन बनाने के बाद सात हाफ डबल क्रोशिया बुन लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारी आठ फंदे हैं क्रोशिया पे। इसमें फर्स्ट फंदे को हम एक केवल एक ही फंदे को एक बार निकालेंगे, उसके बाद हमें दो दो फंदे निकालने हैं। लूप लेके आएंगे, दो फंदे निकालेंगे, फिर दो फंदे निकालेंगे। इस तरह से हम सभी फंदों दो दो फंदे करके सभी फंदों को निकाल लेंगे। इस तरह से बन के आएगा। और फिर जो हमारा ये पहला है उसको हम स्किप करेंगे, दूसरे वाले में डाल के एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट में डाल के एक सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट में डाल के एक, एक सिंगल क्रोशिया। तो तीसरी बार हम बनाएंगे, उसमें हमें फिर दो चेन बना के फिर एक सिंगल क्रोशिया उसी गैप में बनानी है पिकॉट बनाने के लिए। छोटा सा गोल सा बन जाएगा ऊपर बिंदी जैसा। और फिर बाकी की जो हमारी बची होगी तीन चेन, तो उसमें हम इस तरह से सिंगल क्रोशिया निकाल लेंगे। इस तरह से बन, बन जाएगा। और फिर हम इसको पांच चेन ला के सेम इसी चेन में डाल करके और स्लिप स्टिच से इसको क्लोज करेंगे। फिर एक चेन स्किप करके दूसरी चेन में स्लिप स्टिच बना के हम आ जाएंगे या चेन बना करके, और फिर हम वहाँ फिर पांच चेन बना के फिर स्टार्ट करेंगे। तो टोटल हमारे इसमें छः पंखुड़ी बनेंगी। हमने बारह डबल क्रोशिया बनाई थी, एक एक हम चेन स्किप कर रहे हैं तो छः चेन हमारी बचेगी, तो उस छः चेन में छः पंखुड़ी बन करके आएगी हमारी। ये देखिए हमने पूरा सर्कल कंप्लीट कर लिया है। टोटल यहाँ पे छः पंखुड़ी बन करके आई है। अब इस तरह से हम एक को नीचे रखेंगे, दूसरे वाले को उसके ऊपर, फिर तीसरा वाला जो उसके ऊपर, चौथे वाले को उसके ऊपर, इसी तरह से हम इसको एडजस्ट कर लेंगे सारी पंखुड़ियों को। लास्ट में हम फिर यहाँ पे ये पांच चेन बनाने के बाद हम उसी सेम चेन में डाल करके इसको हम स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे।
और स्लिप स्टिच से जोड़ने के बाद जो हमने फर्स्ट वाले ये पंखुड़ी बनाई है तो उसकी जो चेन है, जिस चेन में हमने बनाई है, उसी चेन में डाल करके इसको स्लिप स्टिच से यहाँ पे हम जोड़ देंगे। अब इस ऊन को हम कट कर लेंगे। कट करके गांठ लगा के जो धागा बचेगा उसको नीचे हम गोलाई में एडजस्ट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी 3D Flower बनके तैयार हो गई है। कितनी खूबसूरत लग रही है देखने में। आप इसे baby frock, cardigan, jacket, top, cap, बच्चों के शूज़ में किसी भी चीज़ को आप डेकोरेट करने के लिए इस फ्लावर का भी यूज़ कर सकती हैं। और पंखुड़ी को एक के ऊपर एक हमें गुलाई में इस तरह से हम सेट कर लेंगे। ये देखिए मैंने एक और कलर से बनाया है, वाइट और येलो कलर से। किसी भी आप दो कलर के मैचिंग लेकर के आप बनाइए, बहुत ही खूबसूरत उसका लुक आएगा। ये देखिए बहुत ही खूबसूरत फ्लावर है ये। तो अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन है उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मैं मेरी आने वाली न्यू वीडियो notification आपको तुरंत मिल सके। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.